नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का। दोस्तों इस वीडियो में हम चर्चा करने वाले हैं Home Page को आप बेहतर तरीके से कैसे आप समझ सकते हैं जॉब वेबसाइट के बारे में। तो चलिए जानते हैं कैसे करते हैं। यहाँ पे दो चीज़ें देखेंगे, Elementor Short Code दोनों का हम प्रयोग करके देखेंगे कहाँ पे कौन सी समस्या आती है उसको समझेंगे। ध्यान से देखिएगा तभी ये बातें समझ में आएंगी और ये प्रॉब्लम एकदम सॉल्व हो जाएगी। यहाँ पे छोटी-छोटी बातें होंगी लेकिन हम बहुत सारी चर्चा करने वाले हैं। तो सीधे आपको Elementor में ओपन करना है ताकि हम आपको बता पाएँ डायरेक्ट कि कौन-कौन सी अच्छाइयाँ हैं और कौन-कौन सी किसमें बुराइयाँ हैं। तो चलिए सबसे पहले हम देखते हैं कि ये डिज़ाइन कहाँ से हुआ है। तो अगर इसके बारे में देखना चाहते हैं सीधे प्लेलिस्ट में जाइए और प्लेलिस्ट में यहाँ पे हमने पूरी एक लिस्ट बना दी है। यहाँ पे बारह तेरह वेबसाइट सत्रह वीडियो हो चुकी है इस लिस्ट में जॉब वेबसाइट के बारे में। इसको आप क्लिक करके सब चेक कर सकते हैं। तो यहाँ पे चलिए देखते हैं, यहाँ पे Home Page पे आ गए हम। Home Page पे आने के बाद देखिए जब यहाँ पे आप आते हो तो इस पे जब क्लिक करते हो तो यहाँ पे देखिए हमने एक plugin यूज़ किया था Post Category List का, उसी का Short Code का प्रयोग हमने यहाँ पे किया है। उसके जो पैरामीटर्स हैं उसके बारे में हम थोड़ा सा देख लेते हैं, तब आपको अच्छे तरीके से अंडरस्टैंडिंग हो जाएगी। देखिए कैट लिस्ट जो हमारी होती है ये पैरामीटर है कैट लिस्ट नेम के साथ, और यहाँ के बीच में स्लग डालना पड़ता है यानी यूआरएल डालना पड़ता है। और वो कहाँ पे आता है, जब भी आप कोई कैटेगरी क्रिएट करते हो तो यहाँ पे देखिए स्लग लिखा है, तो यही यूआरएल जो होता है यहाँ पे आपको इंसर्ट करना रहता है। यहीं पे लोग गलती करते हैं, इसीलिए कई लोगों का मैसेज आता है कि सारे में एक ही दिख रहा है, जो मैं पोस्ट लेटेस्ट में भी एडमिट कार्ड में रिजल्ट में सेम दिख रहा है। तो यहीं पे अगर समस्या होगी तभी ये दिखता है, तो इसको आप जो है सही करिए। या तो क्या होगा कि कई बार आपकी कैटेगरी क्रिएट नहीं हुई होगी तब भी पूरे में दिखने लगेगा, या तो कहीं फॉल्ट होगा तब भी दिखने लगेगा। लेकिन अगर एग्जैक्ट सही है तो कोई प्रॉब्लम नहीं होती है, वो ब्लैंक ही दिखेगा अगर कोई पोस्ट नहीं रहेगी तो। यहाँ पे ये देखिए उसके बाद में लिंक को टारगेट कर रहा है ब्लैंक में, यानी इसका क्या मतलब हुआ कि जो ये लिंक टारगेट हुआ है वो ब्लैंक पेज में ओपन होगा। जैसे हम इस पे अगर क्लिक करते हैं किसी पोस्ट पे तो क्या होगा, वो नए पोस्ट में खुलेगा, यानी नए टैब में ओपन होगा, यानी इसी पेज पे नहीं रहेगा। अगर आपको इसी पेज में ओपन करना है तो क्या करना पड़ेगा कि ये जो लिंक टारगेट है ना इसको रिमूव करना पड़ेगा। तो अगर आप इसको रिमूव कर दोगे तो उसी पेज में खुलेगा, वो दूसरे पेज में नहीं खुलेगा, यानी नेक्स्ट टैब में नहीं जाएगा। तो ये यहाँ पे छोटी सी बात रही। उसके बाद में नंबर्स ऑफ पोस्ट जो होती है, आपको दस दिखाना है, ग्यारह दिखाना है, जितना भी मर्जी उतना दिखा दीजिए। यहाँ पे इलेवन लिखा हुआ है तो इलेवन यहाँ पे शो करेगा। उसके बारे में देखिए पेजनेशन को ऑफ ऑन कर किया गया है। यहाँ पे देखिए पेजनेशन ऑन किया गया है। नंबर ऑफ पोस्ट ट्वेंटी है। जैसे मान लीजिए।
यहाँ पे हमने लेटेस्ट में क्या किया है, इसका प्रयोग किया है। जैसे ही 20 पोस्ट होंगे तो वहाँ पे देखिए पेजनेशन लग जाएगा। उसके लिए हम पेजनेशन का प्रयोग यहाँ पे हम करते हैं। पेज के लिए पेजनेशन का प्रयोग होता है, Home Page पे तो नहीं होता है। तो ये हमारा काम बन जाता है। अब लेकिन जो चीज़ें मैं बताना चाह रहा था उसके बारे में हम अभी चर्चा करने वाले हैं। देखिए कैसे थोड़ी सी भूमिका बांधनी पड़ती है, आप समझ रहे होंगे इसलिए। तो ये जब आप बात समझ गए तो देखिए जैसे मैंने क्या किया कि आप एक पोस्ट को देखिए, पहले हम पोस्ट दिखाते हैं, कोई भी पोस्ट। जैसे मान लीजिए ये पुरानी पोस्ट है और पीवीसी जो है यहाँ पे मान लीजिए उड़ीसा का हमने नया पोस्ट ओपन किया है। अगर इस पोस्ट को आप अपडेट करते हो तो दो तरीके हो सकते हैं, या तो ये पोस्ट जिस नंबर पे है वहीं पे रहने दीजिए, और दूसरा अगर आप चाहते हो कि ये ऊपर आ जाए तो ऊपर आने दीजिए। अब देखिए यहाँ पे दो सेटिंग है। यहाँ पे जब जाओगे सेटिंग में, सेटिंग में जाने के बाद में आप देखोगे Post Category List है। यहाँ पे तीन मेथड हैं और यहाँ पे देखिए तीन मेथड से ज़्यादा भी हैं। यहाँ पे तो या तो डेट वाइज आप मैनेज कर सकते हैं, या जिस दिन मॉडिफाइड हुआ है उस दिन, या फिर पोस्ट ऑथर आईडी रैंडमली वगैरह। लेकिन यहाँ पे दो ही मेन है हमारे लिए जो ज़रूरत पड़ेगी, एक डेट वाइज या मॉडिफाइड डेट। तो अगर डेट वाइज करेंगे तो क्या होगा कि आप यहाँ पे अपडेट तो कर देंगे बट वो अपडेट नहीं होगा। चलिए हम एक बार देखते हैं। यहाँ पे हम अपडेट कर दे रहे हैं, लेकिन क्या होगा कि यहाँ पे ये Home Page पे अपडेट नहीं होगा, ये इसी लिस्ट पे यहीं पे बना रहेगा, यानी पाँच छठे नंबर पे है तो ये छठे नंबर पे बना रहेगा। तो जस्ट हम क्या करते हैं, अपनी पोस्ट को यहाँ पे अपडेट करते हैं और जस्ट हम कुछ ना करके केवल अपडेट ही कर देते हैं। तो जब हम अपडेट करेंगे तो आप देखोगे कि एक बार आप एक पर्स कर देना, कोई भी अगर आप अपडेट करते हो तो इम्पोर्टेंट ये है कि जो आपकी कैशिंग Plugin है उससे एक बार क्लियर ज़रूर कर दिया करो। तो यहाँ पे देखिए कि ये यहीं पे रह गया। तो जब ये यहीं पे रह गया तो हमें क्या करना चाहिए कि हमें क्या करना है, मान लेते हैं अगर हम इसको डेट वाइज ना करके मॉडिफाइड डेट वाइज कर देते हैं तब क्या फ़र्क पड़ेगा। देखिए जस्ट हम क्या करते हैं कि अब ये देखिए नंबर एक पे आ गया। अब इससे फ़ायदा क्या होगा, देखिए इससे फ़ायदा ये होगा कि आपका अगर जब भी एडमिट कार्ड आएगा तो आपको क्या करना है कि यहाँ पे लेटेस्ट जॉब से हटा करके एडमिट कार्ड पे जैसे ही चेक करेंगे तो ये फर्स्ट नंबर पे एडमिट कार्ड में शो हो जाएगा। यहाँ पे देखिए जैसे ही हम एडमिट कार्ड पे देखेंगे तो यहाँ पे देखिए एडमिट कार्ड पे जैसे ही आप आर्टिकल एडमिट कार्ड वाला तो ये रिज़ल्ट आएगा तो आप वहाँ से अनचेक करके रिजल्ट्स में डाल दीजिए। तो इस तरीके से आप मैनेज कर पाएंगे एक ही पोस्ट को अच्छे तरीके से, और इसी पोस्ट को बहुत खूबसूरत तरीके से आप बड़ा करते जाइए, मैनेज करते जाइए, उसके एरर्स को हटाते जाइए और इसके एसईओ के साथ काम करते जाइए तो अच्छा रिजल्ट मिलेगा। जैसे इस पोस्ट को अगर हम देखें तो इस पोस्ट में चलिए हमने फिर से उसको रीसेट कर दिया है। अगर इस पोस्ट को जिसने लिखा है उसकी स्थिति को देखते हैं कि कहाँ पे पहुँचा है, तो यहाँ पे लेटेस्ट जॉब में करके अपडेट कर देते हैं। तो यहाँ पे हम इसके लिंक को देखते हैं कि इसमें क्या-क्या है। जस्ट हम इसको कॉपी करते हैं और कॉपी करने के बाद में हम यहाँ पे इसको सर्च कर लेते हैं। तो देखिए ये यहाँ पे इंडेक्स हो चुका है और इंडेक्स में देखिए ये जो वर्ड मिला है यहाँ पे भी मिला है, इसलिए ये शब्द देखिए ओपीएस मेडिकल ऑफिसर, इसलिए ये होम पे लेटेस्ट पे पोस्ट में भी दिखा है और मेन साइट पे भी दिखा है। तो आप इसी पे काम करिए और इस काम इस पे जब काम करते रहिए वो कोई भी पोस्ट हो। कई बार हम प्रॉब्लम क्या करते हैं कि एक ही कंटेंट को हम कई बार लिखते हैं, तीन चार पोस्ट बना के करते हैं। जॉब आई तब एक एक हमने पोस्ट बना दी, एडमिट कार्ड आया तब एक पोस्ट बना दी, तो कई बनाते जाते हैं, उससे हमें फ़ायदा नहीं होता, हमें नुकसान ही होता है। अमूमन यही किया जाता है जो हमने यहाँ पे किया है। तो इस तरीके से आप मैनेज कर सकते हैं। दूसरा तरीका ये है कि आप elementor के साथ काम करते हैं। Elementor के साथ अगर आपको काम करना है तो याद रखिए कि Post Category List मैंने डिज़ाइन करना ऑलरेडी बता दिया है। यहाँ पे क्वेरी में जब जा करके आप टर्म्स पे क्लिक करके आप कैटेगरी सेलेक्ट करते हो, कोई भी कैटेगरी सेलेक्ट करते हो, जैसे यहाँ पे अगर हम क्या करते हैं, हम एक लेटेस्ट का कुछ ले लेते हैं, लेटेस्ट जॉब का ले लेते हैं, तो यहाँ पे देखेंगे कि आप लेटेस्ट जॉब की भी कैटेगरी फेच हो जाएगी। जस्ट हम इसको यहाँ पे रिमूव कर देते हैं तो आप देखेंगे कि यहाँ पे देखिए लेटेस्ट बैंक जॉब का भी यहाँ पे आ गया। तो इस तरीके से भी आ जाता, तो वैसे ही मैनेज करिए। अगर आपको क्या करना है कि पोस्ट हमें नहीं लिखनी, हमें उस तरीके का मतलब नहीं चाहिए कि हमारा टॉप पे आए, तो आप elementor के साथ बनाते हैं। वहाँ पे क्या यहाँ पे आप टर्म्स डाल सकते हैं कि डेट और मॉडिफाई, तो यहाँ पे देखिए मॉडिफाइड डेट नहीं होता। मैंने elementor को मैसेज किया था क्या ऐसा कुछ है, तो उन्होंने फंक्शन राइट के बारे में कहा था, बट वो टेढ़ी खीर हो जाएगी। तो यहाँ पे इस तरीके से मैनेज कर सकते हैं। तो ऐसे मैनेज करेंगे तो बेटर रिजल्ट आपको मिलेगा। एक चीज़ और ये भी होती है कि आप चाहें तो आप मैनुअली भी करें। जैसे मान लेते हैं हम कि हमें कि कुछ नहीं करना है भाई, हम क्या करते हैं इसको पूरा हटा ही देते हैं, हम हटा देते हैं। और हमें जो हमने पोस्ट लिखी है, मान लीजिए हमने जो हम जो पोस्ट लिखते हैं, हम उस पोस्ट को भाई हम मैनुअली इंसर्ट करेंगे। तो आपको कुछ नहीं करना है कि जैसे यहाँ पे ये करना है ना कि आप सिंपल तरीके से जो आप टेक्स्ट लिखते हो तो इस तरीके से आप टेक्स्ट लिखिए। अगर एक इसको लिस्ट में डालना है तो लिस्ट वाइज में डाल दीजिए और इस तरीके से। बट यहाँ पे देखिए ये एडिट पोस्ट के नाम से है, तो यहाँ पे लिंक भी आप डालिए जस्ट कॉपी करिए और ये अच्छा इसलिए पड़ता है कि इसको आप अच्छे तरीके से मैनेज कर पाओगे। यहाँ पे जस्ट क्लिक करिए और ये ऐसे मैनेज कर लीजिए। ऐसे नेक्स्ट करना है तो नेक्स्ट में भी अगर आपको नई चीज़ें मिलती हैं तो नई पोस्ट मिलती है तो यहाँ पे ऐसे ऐड करते जाइए और अगर आपका बॉक्स भर जाता है तो आप उसको रिमूव कर दीजिएगा नीचे से। तो इस तरीके से देखिए इससे क्या होता है, ये जो आपका लेवल है ना एकदम इक्वल बना रहता है और साथ में इसके जो हेडिंग्स हैं, सॉरी ये जो टाइटल्स हैं इसको आप घटा बढ़ा सकते हो। कई बार लोग पूछते हैं अगर लास्ट डेट डालनी हो तो इस तरीके से आपको यहाँ पे कोई कंटेंट लिख सकते हैं, जैसे लास्ट डेट लिख सकते हैं या कुछ भी लिख सकते हैं। यहाँ पे आपको जो भी डेट लिखनी है, जो भी क्या करना है आप यहाँ पे कर सकते हैं। इस तरीके से मैनेज कर सकते हैं और इसको आप कलर भी दे सकते हो अपने हिसाब से, टेक्स्ट का कलर क्या रखना है। तो इस तरीके से आपका मैनेज हो जाएगा और कंटेंट भी आपका अच्छे तरीके से चलेगा। तो इस तरीके से अगर आपको कोई और चीज़ें करनी है, जैसे मान लीजिए यहाँ पे बीच में अगर हमें कोई और सा चीज़ करना है जस्ट यहाँ पे, तो आप इमोजी वगैरह भी इंसर्ट कर सकते हैं, जिससे आपका लुक हो सकता है थोड़ा सा बेटर बन जाए। अगर आप चाहते हो तो इमोजी भी सेंड कर सकते हो या कोई जीआईएफ फाइल भी यहाँ पे आप लगा सकते हो। तो इस तरीके से आप मैनेज कर सकते हो और आपका रिजल्ट बेटर आएगा। तो ये दोस्तों ये इतनी सारी बातें रहीं जो हमने आपको बताई। तो इस तरीके से मैनेज करना भी अच्छा रहता है। देखिए जो लोग वेबसाइट पे अच्छे तरीके से काम करना चाहते हैं तो वो क्या कहते हैं, मैनुअली अपडेट करते हैं। वास्तविकता ये है जो मैनुअली अपडेट किया जाता है Home Page ना, उसकी रैंक बेटर होती है जो ऑटोमेटिक होता है उसकी अपेक्षाकृत, क्योंकि यहाँ पे कंटेंट रोज़ अपडेट हो रहा है, रिवाइज हो रहा है, Short Code से केवल फेच हो रहा है। तो जो मैनुअली आता है ना वो ज़्यादा बेटर रिजल्ट देता है। जैसे सरकारी जॉब फाइंड वगैरह है, वो आप जो देखते हो ना वो हर चीज़ मैनुअली किया जाता है, ना कि ऑटोमेटिक उसका कुछ है। और हम ऑटोमेटिक हर चीज़ चाहते हैं तो ऑटोमेटिक जैसे ये पोस्ट है, ये सारी चीज़ें तो मैनुअली ही करनी पड़ती। अब देखिए अगर हम इसको ऑटोमेटिक करते हैं ना, तो जैसे मान लीजिए हमारा ये वाला अगर एडमिट कार्ड का है तो यहाँ से कितना टेक्स्ट हो जाएगा, तो ये एकदम बेकार सा आ जाएगा। तीन चार लाइन का एक टाइप बन जाएगा, यहाँ पे तीन चार लाइन का ये पूरा एक बटन बन जाएगा और यहाँ पे दो लाइन, तो कितना बेकार कितना अगली दिखेगा। इसलिए हमने, हम क्या करते हैं, इसको हम कहते हैं मैनुअली करो, कोई ऑटोमेटिक ज़रूरत नहीं है। अगर हमने आधे घंटे एक घंटे आर्टिकल लिखने पे दिया है तो दो मिनट इसको हम दे करके अपना काम कर सकते हैं, नहीं तो प्रॉब्लम आती रहेगी। तो इस तरीके से आप मैनेज करना सीखें। तो यहाँ पे जो ये Elementor है, अगर आप कोई जॉब मतलब इस टाइप का कंटेंट लिखते हैं जहाँ पे जीएस या जीके इस टाइप का, तो वहाँ पे तो ज़रूरी है कि आप Elementor का प्रयोग कर लो, कोई टेंशन नहीं, Elementor का प्रयोग कर सकते हैं, इसका भी प्रयोग कर सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं। लेकिन जॉब में ये मैंने जो चीज़ें बताई इसको आप ध्यान दीजिएगा, इससे जो है कि होगा आपको बेटर रिजल्ट मिलेगा। और अगर आपको, अगर आप कई बार एक ही पोस्ट को ना कई बार लिखते हो तो वो फिर रैंक नहीं होती है। वो गूगल भी देखता है कि एक ही टाइप की पोस्ट को कई बार लिखा गया है, तो वो अच्छी बात नहीं है। तो जैसे मान लीजिए आपने एसएससी सीजीएल 2022 का लिखा, वही उसी को आपने एसएससी 23 में भी अपडेट किया, 24 में, मतलब पाँच साल से वही अगर आप पोस्ट अपडेट करोगे, एडमिट कार्ड आए, रिजल्ट आए, आंसर की आए, फिर फॉर्म आए, हर बार वही एक ही पेज को अपडेट करोगे तो वो बेटर रिजल्ट मिलेगा और इससे आपका टाइम भी सेव होगा, साथ में आपका जो स्पेस वगैरह है, आपको इमेज वगैरह कोई दिक्कत नहीं होगी, नए आर्टिकल के बारे में सोचना नहीं पड़ेगा और गूगल भी देखेगा कि ये पोस्ट रेगुलर बेहतर हो रही है तो उसको अच्छा रिजल्ट मिल सकता है। तो दोस्तों ये रहा इतनी इतनी बात इस वीडियो में जो हम बताना चाह रहे थे। थोड़ा सा बोरियत वाला है बट ये आपके लिए काफ़ी फ़ायदेमंद होगा। दोस्तों इससे संबंधित अगर आपका कोई कमेंट या सुझाव है तो कर सकते हो नेक्स्ट वीडियो में। Thank you very much. जय हिंद, वंदे।